नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Answerdekho पर। देखिए, आज बात कर रहे हैं हम जनरल साइंस के कुछ क्वेश्चंस के बारे में। ये बहुत ही एग्जाम से रिलेटेड आपके जितने भी एग्जाम है जनरल साइंस उसमें पूछा जाता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और इनको एक बार देखते रहिए, एक बार आप हम इनको खुद भी सॉल्व करिए। जितने आपको क्वेश्चंस आते हैं तो नीचे ऑप्शन आप हमें कमेंट्स में बताएं कि आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
तो आज का पहला प्रश्न है कि एलपीजी गैस के रिसाव से उत्पन्न दुर्गंध निम्न में से किसकी होती है। देखिए एलपीजी गैस के बारे में बात हो रही है तो एलपीजी गैस जो होती है आपकी प्रोपेन और ब्यूटेन से मिलकर बनी होती है। प्रोपेन और ब्यूटेन, ठीक है, और ब्यूटेन, इन दोनों से मिलकर बनी हुई होती है, ठीक है। ये दोनों गैस जो है गंदगीहीन गैस होती है, इनमें कोई स्मेल नहीं आती है, ठीक है। अगर ये दोनों ऐसे ही होती तो इनमें एलपीजी गैस जो होती है उसमें अपने को रिसाव होता तो उसकी पता ही नहीं पड़ता कि इसका रिसाव हो रहा है, तो ठीक है। इस रिसाव का पता करने के लिए एथाइल मरकैप्टन को मिलाया जाता है ताकि इससे स्मेल आए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। तो एथाइल मरकैप्टन को इसमें मिलाया जाता है ताकि इससे दुर्गंध आए एलपीजी गैस से। तो अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अनुवांशिक रोग नहीं है। अनुवांशिक रोग रतौंधी एक अनुवांशिक रोग नहीं होता, रंजकहीनता, हीमोफीलिया और आपका वर्णांधता, ये तीनों रोग आपके अनुवांशिक रोग होते हैं। रतौंधी रोग जो होता है विटामिन ए की कमी की वजह से होता है, विटामिन ए की कमी की वजह से होता है, ठीक है। और इस रोग में रात की वस्तुएं आदमी को रात को कुछ दिखाई नहीं देता है, क्योंकि आँख में जो आँख में जो रेटिना होता है, ठीक है, वो रेटिने रेटिना पे लाल कोशिकाएं होती हैं जो कि अंधेरे में कोई भी आपका क्रिया नहीं करती हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, अनुवांशिक रोग नहीं है, रतौंधी एक अनुवांशिक रोग नहीं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक पदार्थ प्राकृतिक बहुलक है। देखिए प्राकृतिक बहुलक के बारे में बात करें तो रेशम एक प्राकृतिक बहुलक होता है, ठीक है। रेशम जो होता है प्राकृतिक बहुलक होता है। इसके अलावा एक तो डीएनए बूल, डीएनए बूल, और एक आपका होता है आपका प्रोटीन, ठीक है, एक होता है आपके रेशम। ये तीनों जो हैं आपके रेशम और एक सेलुलोज, ठीक है, सेलुलोज, ये चारों जो आपके हैं ये प्राकृतिक बहुलक होते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है इंसुलिन। इंसुलिन हार्मोन के बारे में बताया हुआ, एक तरफ यहाँ पर कार्य के बारे में बताया हुआ, तो विषम चुनना है कि कौन सा इनमें से अलग है, ठीक है। इंसुलिन के बारे में बात करें तो इंसुलिन का काम होता है रक्त शर्करा का नियंत्रण करना, तो इसका बिल्कुल सही है ये तो। दूसरा है मेलाटोनिन, मेलाटोनिन निंद्रा का नियंत्रण करता है, बिल्कुल सही है ये भी। ऑक्सीटोसिन के बारे में बात करें तो ये एक हार्मोन है जो कि स्तन ग्रंथि से दूध का निस्सरण उसके लिए काम करता है, बिल्कुल सही है ये भी। गैस्ट्रिन, गैस्ट्रिन का जो काम होता है ये काम होता है इसमें एक तो प्रोटीन का विखंडन, ठीक है, गैस्ट्रिन का जो काम है वो प्रोटीन का विखंडन और विटामिनों का अवशोषण करके विटामिन जो होते हैं अपने को खाने में वगैरह में जो भी मिलते हैं, ठीक है, तो उन विटामिन्स का अवशोषण करके हमारी बॉडी को प्रदान करना होता है गैस्ट्रिन का काम। और जो गैस्ट्रिन होता है ये जी कोशिकाओं द्वारा स्रावित किया जाता है। जी कोशिकाएं जो अपनी आपकी जो जी कोशिकाएं होती हैं वो आपकी मिलती है आपकी अमाशय, एक तो अमाशय और छोटी आंत में, ठीक है, छोटी आंतों में। तो इसका आंसर हो जाएगा गैस्ट्रिन। गैस्ट्रिन का काम रक्तचाप का नियमन नहीं होता है। तो अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, फलों के मीठे होने का कारण। देखिए फलों के मीठे होने का कारण होता है फ्रुक्टोज। फ्रुक्टोज की वजह से फल मीठे होते हैं और इसको हम कहते हैं फ्रूट शर्करा, फ्रूट शुगर भी कहते हैं, फ्रूट शुगर, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, वह कार्बनिक अम्ल जो अंगूर, इमली तथा केले में प्रचुर मात्रा में विद्यमान रहता है। देखिए टार्टरिक एक ऐसा अम्ल है जो केले, अंगूर और आपकी जो इमली है इनमें सब में मिलता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण उत्पन्न करेगा। देखिए न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण जो है वो आपका हाइड्रोजन सबसे कम पर्यावरण प्रदूषण करेगा और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है, सूत्र होता है, आणविक सूत्र होता है एच टू, ठीक है। और एच टू के बारे में बात करें तो ये देखो पृथ्वी, पृथ्वी पर अधिकांश जो आपका हाइड्रोजन जल जो है, ठीक है, और इन ऑर्गेनिक कंपाउंड के रूप में मौजूद है, ठीक है। हाइड्रोजन जल जो है आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड के रूप में मौजूद है, ठीक है। और जब इसको जलाएंगे तो ये सबसे ज़्यादा, सबसे कम, जब जलाएंगे तो इसको सबसे कम, ये सबसे कम आपका प्रदूषण करेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, यदि 100 ग्राम चीनी को आधा लीटर पानी मिलाकर एक असंतृप्त चीनी का घोल तैयार किया जाए तो निम्न में से कौन सी भौतिक राशि नहीं बदलेगी। देखिए अगर मान के चलें एक बीकर है, उसके अंदर आधा लीटर पानी ले लिया और उसमें 100 ग्राम चीनी मिला दी, ठीक है, 100 ग्राम चीनी मिलाई तो इस पानी का जो है वो आयतन परिवर्तित नहीं होगा, बाकी ये सारी चीज़ें उसकी परिवर्तित हो जाएंगी, घनत्व, सांद्रता और द्रव्यमान, ये तीनों चीज़ें परिवर्तित हो जाएंगी, जबकि आयतन उसका सेम रहेगा। तो अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कृत्रिम उपग्रह पृथ्वी से किस विधि द्वारा ट्रैक किया जा सकता है। देखिए कृत्रिम उपग्रह को जो ट्रैक किया जाता है वो करा, कराया जाता है डॉपलर प्रभाव द्वारा, ठीक है, क्योंकि ये ट्रैकिंग की बहुत सारी विधियों में से एक ट्रैकिंग की सटीक विधि जो होती है वो होती है डॉपलर प्रभाव विधि, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कटे हुए हीरे का अत्यधिक चमकने का कारण होता है, ठीक है, कटा हुआ हीरा है, अगर मान के चलो कोई हीरा है, ये हीरा है, ठीक है, और उसको हमने काट दिया, ठीक है, और ये बहुत ज़्यादा चमकेगा उस टाइम पे, ये आपका बहुत ज़्यादा चमकेगा, और उसका कारण क्या है, उसका कारण जो होता है वो होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है। एक कटा हुआ हीरा होता है जो उसका पूर्ण, जिसमें अगर प्रकाश अगर पड़ता है तो उसके अंदर प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परिवर्तन होता है, ठीक है, वो हर तरीके से उसको वो प्रकाश को मूवमेंट होता है उसके अंदर, तो जिसकी वजह से वो हमें चमकता हुआ प्रतीत होता है, जगमगा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। अगला प्रश्न देखते हैं, हींग प्राप्त होती है। देखिए हींग के बारे में बात करें तो हींग जो होती है पौधे की जड़ से प्राप्त होती है, इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मोबाइल चार्जर किसके समान कार्य करता है। मोबाइल चार्जर जो है वो आपका अपचायी ट्रांसफार्मर की तरह कार्य करता है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा मोबाइल चार्जर जो है अपचायी ट्रांसफर की तरह कार्य करता है, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हवा में तैरते हुए सूक्ष्म श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार होता है। देखिए श्वसनीय सूक्ष्म कण जो होते हैं वो आपके होते हैं पाँच माइक्रोन से कम, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, पाँच माइक्रोन से भी कम होते हैं जो हवा में तैरते हुए सूक्ष्म कण होते हैं, श्वसनीय सूक्ष्म कण होते हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, पित्ताशय में उपस्थित पत्थर किसका पाचन प्रभावित करते हैं? ठीक है, देखिए पित्ताशय में जो पत्थर होता है जिनको हम पथरी भी बोलते हैं, तो वो हमारे जो पाचन प्रभावित करते हैं वो वसा का पाचन प्रभावित करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, वायुमंडल के प्राकृतिक संतुलन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की उपयुक्त सांद्रता मानी जाती है। देखिए उपयुक्त सांद्रता जो मानी जाती है वो मानी जाती है 0.03%, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। लेकिन अभी वर्तमान में जो सांद्रता जो चल रही है वो वर्तमान में इतनी चल रही है जिस वजह से ये वायुमंडल प्रदूषित कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से बहुत ज़्यादा प्रदूषण हो रहा है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। ये बिल्कुल सटीक आपकी संतुलित जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है वो 0.03% होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। जलवायु परिवर्तन के प्रमुख कारक हैं तेल चालित स्वचालित की संख्या विस्फोट है, सौर दधक में वृद्धि, अत्यधिक वनोन्मूलन, जीवाश्म ईंधन का अधिकाधिक प्रचलन। ठीक है, अब देखिए बात करते हैं तो तेल चालित और जो स्वचालित जो वाहन है उनकी बहुत ज़्यादा वृद्धि हो चुकी है इस वजह से भी। ठीक है, और जो वन है उनका काट कटाव बहुत जल्दी जल्दी कर रहे हैं हम, तो इसी वजह से भी आपका जलवायु परिवर्तित हो रही है। जीवाश्म ईंधन का अधिकाधिक प्रचलन जो है वो भी किया जा रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक, तीन और चार, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन एक, तीन, चार। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया था? ठीक है, अब ये अधिनियमित किया गया है जो किया गया है आपका 1980 में किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। ठीक है, और 1988 में इसका संशोधन किया गया था। ठीक है, 1988 में इसको संशोधित किया गया था, तो इसका आंसर है सी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, ब्लू बेबी सिंड्रोम बीमारी का कारण है। देखिए ब्लू बेबी सिंड्रोम जो बीमारी है वो नाइट्रेट आयन की वजह से होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। कैडमियम की वजह से जो बीमारी होती है वो आपकी होती है इटाई इटाई रोग। ठीक है, इटाई इटाई रोग, ठीक है, इटाई इटाई रोग। ठीक है, फ्लोराइड आयन की वजह से जो होता है वो दांतों में सड़न वगैरह, दांतों में सड़न, ठीक है, तो इसकी वजह से होता है, दांतों में सड़न होती है। ठीक है, पारे की वजह से भी जो बीमारी होती है मीना माटा, मीना माटा, मीना माटा बीमारी जो होती है वो पारे की वजह से होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। नाइट्रेट आयन की वजह से ब्लू बेबी सिंड्रोम बीमारी का कारण होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला, अगला प्रश्न है, जैव विविधता को अधिकतम संकट है, अधिकतम संकट किस वजह से है उसके बारे में पूछा गया है। ठीक है, अब जैव विविधता का जो अधिकतम संकट है वो है प्राकृतिक निवास एवं वनस्पतियों के विनाश की वजह से। ठीक है, विनाश से प्राकृतिक, हम क्या कर रहे हैं अभी यही तो कर रहे हैं कि प्राकृतिक निवास जो है, ठीक है, जानवरों के जो लोग बागों के जो कर रहे हैं वहाँ पे भी हम अपना कब्जा कर रहे हैं और वनस्पतियों को काट रहे हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। ठीक है, तो इसका आंसर है डी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, किस सिद्धांत के अनुसार छोटे जानवरों के दिमाग बड़े जानवरों के मुकाबले अनुपातिक आनुपातिक रूप से बड़े होते हैं? ठीक है, आनुपातिक रूप से जो बड़े होते हैं उसके बारे में मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे आपके सामने मैं आपको बोलूँ कि चींटी है, एक आपका हाथी है, एक आपकी भेल है और एक आपका मानव है। ठीक है, अगर इनमें सबसे बड़े दिमाग की बात करूँ तो किसके पास में सबसे बड़ा मस्तिष्क का अनुपात जो होगा, ठीक है, तो वो होगा सबसे बड़ा अनुपात, ज़्यादा अनुपात होगा चींटी के पास में। तो इसका आंसर हो जाएगा चींटी। मस्तिष्क बड़ा नहीं है, यहाँ पर अनुपात है शरीर के अनुसार। ठीक है, शरीर के अनुसार मस्तिष्क का जो अनुपात है, चींटी का जो शरीर है, ठीक है, और अगर मस्तिष्क के बारे में बात करें तो इनका जो अनुपात होता है वो पंद्रह परसेंट से भी अधिक होता है। ठीक है, मानव का होता है सेवन पॉइंट थर्टी परसेंट के करीब। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाता है चींटी। लेकिन अब इस इसका जो आपका जो प्रतिपादन किया है, ये जो प्रतिपादन किया गया अनुपातिक रूप से कौन सा सिद्धांत है वो इसके बारे में पूछा हुआ है। ठीक है, तो जो इस सिद्धांत को प्रतिपादित किया था ये ऑलोमेट्रिक सिद्धांत के अनुसार है। ठीक है, इसको ऑलोमेट्रिक सिद्धांत भी बोलते हैं और जैसे हॉलर का नियम भी कहते हैं। ठीक है, हॉलर का नियम। ठीक है, आलोमेट्रिक जो सिद्धांत है ये आपका कहलाता है हॉलर का नियम। ठीक है, हॉलर का नियम। अब हॉलर का नियम है जो भी ये जो बोलता है कि भाई कि हॉलर के नियम के अनुसार ये होता है कि जो छोटे जानवरों के दिमाग बड़े जानवरों के मुकाबले आनुपातिक रूप से बड़े होते हैं। ठीक है, बड़े जानवरों के मुकाबले आनुपातिक रूप से बड़े होते हैं। इसीलिए मैंने आपको बोला था चींटी का जो दिमाग है, ठीक है, हाथी के दिमाग के बारे में बात करें तो उससे आनुपातिक रूप से बड़ा है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, आलोमेट्रिक सिद्धांत। तो धन्यवाद दोस्तों, ये आपका साइंस का कोई बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन था। ठीक है, ये जो आपके जो साइंस के क्वेश्चन है ये आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके सभी एग्जाम में साइंस पूछी जाती है और इस तरीके के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। तो आगे भी हम इसी तरीके से वीडियोस बनाएंगे और आपको अगर हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है, और हमारे चैनल के लाइक सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे बेल आइकन दबाने के बाद में। तो इसी तरीके से हम और भी वीडियोज़ लेके आएंगे। तो धन्यवाद दोस्तों।